रादे रादे दोस्तों मैं इलेक्ट्रो मोपैथ डॉक्टर आर्वी गोश्वामी आपका अपने यूटूब चैनल में अर्दी का भी नदन करता हूँ दोस्तों आज हम स्केंड डिजिज के बारे में बात करेंगे दोस्तों स्केंड डिजिज कई परकार के रोग नहीं होते हैं बलकि एक परकार से तवचा का जो है संकर्मन हो जाना इन्फेक्टिड हो जाना ही है लेकिन हमने उसके कई नाम दे दिये हैं तो दोस्तों इंटेगुमेंटरी सिस्टम यानि तवचा संस्थान अमारे श्रीर का सबसे बड़ा अंग है इसके बीना श्रीर की कलपना भी नहीं की जा सकती है और यह हमें गर्मी सर्दी से बैक्ट्रिया धूल मीटी वायरिस त्यादी से हमारे इंटर्नल और्गोनों की रक्षा करता है रक्षा करती है श्रीर के तापमान को समाइने बनाए रखती है दोस्तों कई बर क्या होता है कि हमारे श्रीर में टोक्षिन निकठा हो जाते हैं और वो बहार नहीं निकल पाते हैं यानि कि वैस्ट मैट्रियल जो है वो हमारे श्रीर के अंदर डिपोजिट होने लगते हैं और बहार नहीं निकल पाते हैं दोस्तो वही टॉक्षिन जो है किसे न किसी रूप में हमारी तवचा के माद्यम से बाहर निकलते हैं रोग के लक्षन के रूप में दिखाई देते हैं तवचा की दोस्तो तीन प्रते हैं एपिडर्मिस उसके नीचे डर्मिस और उसे नीचे जो है आईपोडर्मिस जो हमारा सर्फेस तवचा का सर्फेस भाग होता है परस्ट भाग होता है उपर काई जो है ये तकरीबन सभी जो डिजिज जैसे एकने है अर्टिकेरिया है सोरियासिस है लिउकोडर्मा है रिंग वरम है वार्ट्स है इचिंग है स्कैबिज है मल्टिपल बुवाइल से हैं अलोपेसिया है और डेंडर फित्यादी जो है ये स्कीन के उपरी सर्फेस भाग में होते है एक बुवाइल जो है वो डर्मिस भाग में चला जाता शीष्ट वगरा जैसे बनती हैं तो वो अमारे डर्मिस भाग में जो है पैदा होती है तो इस परकार जो है ये रोग के नाम दे दिये गए हैं वास्टों में तो स्किन डिजिज एक ही है और मैन कारण उसका जो मैंने बताया कि बोडी में वैस मेट्रियल का डिपोजिट हो जाना किसेने किसी रूप में चाब वो कर्मन डाइशाइड के रूप में हो या पिर किसी और अन्य वैस मेट्रियल के रूप में हो तो दोस्तों एक तो मैन कारण जो है स्किन डिजिज का ये है दुसरा अनुवांसी की भी जिसको अरिडिटरी बोलते है उसकी उज़े से भी ये समस्या देखने को मिलती है जैसे किसी माबाप में माबाप में से दोनों में से किसी एक को अगर स्किन डिजिज है तो उसके ओने वाली संतान में भी लगवग 60% होने की संभावना ये बनती है एक और कारण है दोस्तो इसका आटोमेनो डिजिज आटोमेनो सिस्टम के द्वारा जैसे बोलते हैं ये सोरियासिस ये आटोमेनो डिजिज के रूमें बन उबरती है इसमें क्या होता दोस्तो जो हमारी एमनो पावर है एंटी बोड़ी जो हमारे श्रीर के अंदर जो है भारी बैक्ट्रिया वायरस से हमारे बोड़ी की रक्षा करती है तो कई बार क्या होता है कि वो ही हमारे श्रीर के अंगों को अक्षिती पहुचा पाने लग जाती है और इससे जो है हमारी तबचा इनफेक्टिड होने लगती है वैसे तो दोस्तों जो स्कीन का उपर का भाग है जो पुराने सैल है नए सैल बनते हैं अठाइस दिन का जो चक्कर इसका होता है अठाइस दिन में जो नए सैल बनते हैं वो अठाइस दिन के अंदर अंदर ही डैड हो जाते हैं फिर नए सैल बनते हैं इस तरह से जो है हमारी स्कीन का ये सिस्टम जलता रहता है यानि के पुराने सैल उतरते रहते हैं और नए सैल निचे से बनते रहते हैं लेकिन कही बार क्या होता है है कि, जैसे यह मैंने आपको बताया, psoriasis है, यह जा खिर श्कलाता ललगता है, फुरानी खतम होनी पाहती है, फुर्णी खतम होनी पाती है, नहीं बने लगता है इस प्रकार से सेल के उपर सेल बने लगती हैं, तो वहां की स्किन जो है वो अब थोड़ा सा मोटे हो जाती है, उसका सरफेज जो है, रेड हो जाता है, भूशी उसके उपर से उद्रनी लगती है, खुजली भी होने लगती है, ये सोरियासिस का जो हरो गया, उसका बारे में आपको बताया है अभी क्योंकि हमारे एक साथी ने सोरियसिस के बारे में पुछा था दोस्तों इलाज सब का एक है इलाज जितनी भी बिमारी मैंने आपको बताई है आपको पैचानने के आप सकता है कि हमने यहां पर कौनशी मैडिसिन देनी है क्या कारण है और मैंने आपको कारण भी बतला दिया है इसके तो दोस्तों अगर आप बार बार यह पूछेंगे कि आप रिंग वरम की हमेचे किसा बता दीजिए आप हमें सोरियासिस की शाबता दीजिए आप हमें लिवकट्रमा की शाबता दीजिए तो दोस्तों तो इशे तो यही लगेगा कि आपने जो वीडियो मारा देखा ही नहीं और देखा तो उसको आपने समझा नहीं अच्छी तरह से तो आप पहले इस वीडियो को अच्छी तरह से समझिए और उसके पस्चात में उसका करण जानने का प्रयास के जिए कि ये रूट जो है इस बिमारी की रूट कहां पर है तो दोस्तो मैंने इसका करण बताया आपको की बोर्डे में वैस मैट्रील का डीपोजिट हो जाना । न हमारे जाकिए तो से स्वेट कराओ जो है पसीना हमारी स्वेट गलैंड होती है कई बार वो these all औ가 될 कि पश्िना बाहर निकल पाता ँर video cream और हमारे बोदी Franken ने लगता है और यह हमें में स्कैबिज उगरा वाई है इसी प्रकार से किड़नी जो है किंटनी जो है अच्छी तरह से West Meerberg को Film नहीं कर पाती बाहर नहीं निकाल पाती उसको लेवर है दोस्तो यूरिया को ख़री निकल पाता जैसे मेलना सबस्के हैता हो तो इस प्रकार से जो है मैन कारण जो है अमने उसको समझना होगा और उस कारण को दूर करना होगा साथ में तब ही हम skin disease में जो है स्थाई समाधान पा सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए हमें क्या करना होगा मैंने आपको कारं दी बता दी और इसकी जो मैं जड़ है वो भी मैंने आपको बता दी है तो इसमें क्या है कि जो है कि क्या कर सकते हैं इलेक्ट्रो मो xuपैथी में देखे दोस्तों यहांपर हमने सब से पहले क्या है कि पांचन क्रिया है उसको थोड़ हा हां बढ़ाना पड़ेगा और पांचन क्रिया के लिए मैंने आपको बहुत ही अच्छा एक सरल्शा जो है प्रेडिपुरी फायर का मेथर्ड जो है फार्मूला दिया हुआ है उसमें क्या है कि दोस्तो S1 जो हमारी है वो मेटाबोलिक सिस्टम की डाइजेसिश सिस्टम की मेडिशन है बोज़पदार्थ का अच्छी तरह से पाचन करके रज के रूमें त्यार करती है और L1 दोस्तो जो लिफ्ट में टॉक्षिन बगारा बन जाते हैं उनको बाहर निकालने अकाम L1 का है और बलट के अंदर जो टॉक्षिन है वो हमारी A3 काम करेगी वहाँ पर और दूसरा दोस्तो क्योंकि आप सब जानते हैं जब कोई रोगी स्किन डिजिज का ऐसा हो जाता है मेंटिल डिप्रेस तो होगा हो इसमें कोई संदे नहीं है समाज में लोगों के बीच में खड़ा रहने में उसको लज जाएगी बार-बार अंगों को खुजलाएगा तो उसको हिंता सी महसुस होगी डिप्रेस होगा तो वहाँ पर दूसरा फर्मॉला जो मैंने आपको बताया था अपना बोडी के एर जिसमें A2, C5, WE, P1, F1 और S5 इसको भी हमने वहाँ पर लेना होगा दोस्तों यह दो फर्मॉले तो हमने लेने ही लेने हैं इसके पस्चात में दोस्तों हमें देखना होगा कि जो वैस्ट मैट्रियल है खिड्निया अमारी जो है वो प्रोपरली वरक ने कर पा रही है उसके वरक को थोड़ा सामने यहां पर बढ़ाना होगा जिसे वो वैस्ट मैट्रियल जो डिपोजिट हुआ है वो थोरो यूरिन के बाहर निकल जाए एक्सरेट्री सिस्टम के मार्दम से तो वहाँ पर हमने जो है दोस्तों S6, C6, C17, S2 इसको हमने 1.9 के रेशियो से लेना दोस्तों जहां रखिए आप फिर बार-बार पूछेंगे 1.9 का रेशियो यहां से आपने लेना है और यह कंपोजिशन क्यार करना है S6, S2, C6, C17 और RE इसको फिर्ष्ट में लेना है अगर बीपी के कोई प्रोब्लम है पेशेंट को तो RE वहाँ पर आप स्केप कर सकते हैं वहाँ पर WE लगा सकते हैं या BE का प्रियोग कर सकते हैं या GE का भी प्रियोग कर सकते हैं तो इसको दोस्तो आपने जो है इसकी किड्नी के फंक्शन को आपने वहाँ पर बढ़ाना है जिसे हमारा वेस्ट मेट्रियल थ्रो यूरिन बाहरा जाए और एक और हमें कंपोजिशन इसके लिए तयार करना होगा दोस्तों उसके लिए हमें आतों की सफाई करनी होगी उसमें हम एस्टू वर्टू शीटैन सलास और वाई ए ये भी दोस्तों आपको वन नाइन का रेशियो लेना है ध्यान रखिए वन नाइन का रेशियो इसको आप बना लेजिए कि यानि कि पहले वाला जू है एस तू सीच वन नाइन का रेशियो और यह जो दुसरा फार्मूला मैं ने वताइए एस टू वर टू सीटैन सलास और वर्मिभग टू और क्या नाव है ये अबना वाई ये जो है यह यह भी आपने वन नाइन का रेसियो से ही लेना है और इस composition को दोस्तो शाम को आपने according to body weight 40 बूंद लगवग मैंने ये 40 बूंद जो है एक 50 से 60 किलो के आदमी के लिए बताया है ज्यादा है तो आप ज्यादा ही बढ़ा सकते हैं कम है तो कम भी कर सकते हैं 40 बूंद शाम को गर्म पानी के साथ में शाम को दीजिए ये हमारी दोनों medicine जो है एक्सरेटरी सिस्टम की है ताकि सरीर से जो toxin waste material जो deposit हुआ है वो सरीर से बाहर निकले अब आईए दोस्तो अम जो है अमारी जो organ की medicine है वो लेते हैं यहाँ पर मैंने structural और functional दोनों को ही कठा ले लिया है अलग अलग इसके अंदर नहीं लिया है इसमें हम क्या करेंगे दोस्तो s3 c3 और और विनेरियो वन चाहे तो आप इसके अंदर ge का भी add कर सकते हैं वरना आप skip भी कर सकते हैं इसको इसको आपने क्या करना है कि d4 से क्योंकि दोस्तों देखिए क्या होता है कि चाहिए रिंग वर्म हो या फिर इचिंग हो या स्कैबिज हो या स्वराइसिस हो या एक्जीम हो फुजली तो इनमें उत्ती होती है तो वहाँ पर क्या है कि दोस्तों जो हमारी सेंसरी नरव है उसका कुछ वरक जादा हो जाता वहाँ पर उसके वरक को नॉर्मलाइज करने के लिए अमने यहाँ पर जो है अलकी मात्रा में जो है S3, C3, Vinerio 1, Vermifago 1 और GE को लेना है यानि के D4 से जो हमने D4 38 मेंडिशन का किट बनाया है उसमें से जो हमारा D4 है उसकी प्रतेक की 5-5 बुंदें हमने लेनी है दोस्तो पेसेंट आपके सामने है अब पेसेंट कैसी कंडिशन में है उसको ज़्यादा प्रोबलम है या कम प्रोबलम है वो आपको देखना होगा तो पांच बूंद दोस्तों आप दस मिट पर भी रिपीट कर सकते हैं आदे गंटे पर भी रिपीट कर सकते हैं एक गंटे पर भी रिपीट कर सकते हैं दो गंटे पर भी रिपीट कर सकते हैं ये जो है रोगी की कंडिशन को देख करके उसके अनुशार आपने जो है इसका योज करना है आप पे ये मत कहना कि सर आपने जो है दस मिट बाद का है आपने आदे गंटे बाद का है कितने गंटे बाद दे क्योंकि पेशेंट आपके सामने है सिचवेशन आपके सामने है आपने पेशेंट को देखना उसकी सिचवेशन देखना है उसको ज्यादा है या कम है देखिए दोस्तो इसमें दो प्रकार की कंडिशन होती है मैडिशन दोनों के सेम ही होगी अब क्या है कि एक पेशेंट आता है माली टेंपरेशर का है कोई उसक कि उसको एक सुछार फांस डिगरी बुखार होता है अ कि पजल हो जाता है आप भाउ सब कुछ बोल जाता है भिषाप भी निकल यहां तक कि उसको उल्टी आने लगती है उसको कि ऐसी सिच्विशन है और एक दो सेकिंड पेशेंट है दोस्तों उसको चार पांस बुखार है लेकिन वह आपके बेंच पे आकर के बैठ जा है नोर्मली रूप से के डक्षा मुझे बुखार है देखिए हम चैक करते देखते तो एक सो चार एक सो पांस बुखार है लेकिन वह नूर्मल बैठा हुआ है तो दोस्तों यह तो देखो पेशेंट के इम्मुनिटी पावर के उपने डिपेंड करता है अब दोनों को सेम टेंप्रेचर है लेकिन दवाई भी दोनों को सेम ही होगी लेकिन एक ज़्यादा प तो हमारी इलेक्ट्रो मुपैथी में ऐसी जो है कोई वजह नहीं है कि जो यह काम ना कर सकती हुए अंडर्ड परसेंट काम करेगी लेकिन आपको पोष्डी को पहचानने की जरूरत है रोगी के रोग को पहचानने की जरूरत है उसकी जड़ को पहचानने की जरूरत है आपको शत प्रतिशत सभलता मिलेगी दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि अप्लोड होने में ज़्यादा दिक्कत आती है इसलिए मेरी बात पर आप ध्यान देंगे और ज़्यादा गुरूप में जो है रोगों के बारे में पूछने के बजाए आप समझने का परियास किजिए ये वीडियो जो है आप सभी लोगों की बलाई के लिए है आप लोग समझे तो मेरा यही जो है परशाद होगा यही मेरा आशिरवाद होगा कि आप मेरे बताय हुए वीडियो के अनुशार आप समझे विमारी को समझा आपने रोगी किस्तित्य को समझा और रोगी का इलाज किया उसमें आपने सपलता परात की और जब आप ये कहेंगे कि इसमें सपलता परात की तो मेरे से इसे बढ़कर मेरे लिए खुशी और क्या हो सकती है तो दोस्तों जो हमारे नए साथी है हमारे गुरूप में जुड़ना चाहते है नेशलुक इंडरी है आप नेशलुक जॉइनिंग कर सकते है अमारे जो नंबर है वो स्क्रीन के उपर दिया हुआ है आप उसमें अपना नाम और पता बेज करके जो है गुरूप जॉइन कर सकते हैं किसी प्रकार की कोई फीस या कोई लालत समय नहीं है हम चाहते हैं कि सभी सिखे और आगे बढ़े इसे के साथ रादे रादे दोस्तो